हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं RVNL के बारे में। RVNL की बात करें, Rail Vikas Nigam Ltd, इस कंपनी का यहाँ पर से क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ चुका है। ऑलरेडी मैंने IRFC and IRCTC के ऊपर वीडियो बना दिया है, ऊपर आई बटन पर जाके क्लिक करके देख सकते हो, वहाँ पर मैंने सारी चीज़ें समझाई हुई है, IRCTC का कैसा रिजल्ट आया है और IRFC का कैसा रिजल्ट आया है, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं इस कंपनी का I RVNL का कैसा रिजल्ट देखने को मिल रहा है, उसको हम क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, देखेंगे कि कैसा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से आप लोगों को कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, डिविडेंड दिया है तो कितने रुपीस का दिया है, कब तक आप लोगों के अकाउंट में आ जाएगा, वो सारी चीज़ों के बारे में भी आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये वीडियो अंत तक देखते रहना। यहाँ पर से सबसे पहले रिजल्ट के ऊपर चलता है डायरेक्टली यहाँ पर से क्वार्टर फोर के Rail Vikas Nigam Ltd, इस कंपनी का यहाँ पर से रिजल्ट आ चुका है, आप लोगों को देख सकते हो। यहाँ पर आज के दिन ही इस कंपनी का रिजल्ट आया है और कंपनी यहाँ पर से डिविडेंड भी अनाउंसमेंट किया है, कितने रुपीस का डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है आप लोग देख सकते हो। फाइनल डिविडेंड यहाँ पर zero point four four rupees पर शेयर का यहाँ पर से डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है। मतलब यहाँ पर से ये जो डिविडेंड है आप लोगों को यहाँ पर अच्छा खासा, अब परसेंटेज के मामले में हम बात करें तो यहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, पर ये कंपनी का शेयर बाईस पच्चीस रुपये के आजू बाजू में है और डिविडेंड इतना दे रहा है तो ये अच्छी बात है। इतना ज़्यादा यहाँ पर से निराश होने की बात नहीं है, कंपनी का जो डिविडेंड है वो अच्छा देखने को मिल रहा है। कंपनी ने यहाँ पर से रिजल्ट की बात कर लेते हैं, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है रिजल्ट के मामले में कैसा देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बताई गई है और नीचे की तरफ आप लोगों को जो इसका रिजल्ट है वो भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर रिजल्ट सबसे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पर से आ चुके हैं इसके रिजल्ट के ऊपर और आप लोगों को कंपनी का सबसे पहले Rail Vikas Nigam Ltd, इस कंपनी का सारा का सारा जो अमाउंट्स है वो करोड़्स में दिया गया है। स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड रिजल्ट दोनों यहाँ पर से एक ही कॉलम में दिए हुए हैं, एक ही पेज के अंदर। तो यहाँ पर सबसे पहले हम स्टैंडर्ड रिजल्ट देखेंगे, उसके ऊपर से कंसोलिडेटेड रिजल्ट ऑलमोस्ट सेम ही सारा का सारा नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अभी सबसे पहले यहाँ पर से स्टैंडर्ड रिजल्ट के ऊपर चलता है। कंपनी का जो स्टैंडर्ड रिजल्ट के अंदर क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर हम रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। सबसे पहले कंपनी की रेवेन्यू की बात कर लेते हैं, तो कंपनी का income, revenue from operation and other income से कंपनी का टोटल इनकम आ जाता है 5650 करोड़ रुपीस का। तो ये सारी की सारी अमाउंट्स करोड़ में, तो 5650 करोड़ रुपीस का कंपनी का इस क्वार्टर का इनकम रहा है, जो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और पिछले साल सेम क्वार्टर से भी हम कंपेयर करें कंपनी के रिजल्ट को, तो भी कंपनी का जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छी तरीके से इम्प्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस पर परफॉर्मेंस। तो ईयर ऑन ईयर बेस पर भी कंपनी के अंदर यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है अच्छा ही देखने को मिल रहा है। 2020 के अंदर इनकम की बात करें तो यहाँ पर 14,796 करोड़ रुपीस की कंपनी ने इनकम की थी, जो यहाँ पर से बढ़कर यहाँ पर 2021 के अंदर Fifteen thousand seven hundred thirty crore rupees की इनकम हो चुकी है। तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, पॉजिटिव चीज़ है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी के एक्सपेंस के बारे में। कंपनी का एक्सपेंस की बात करें, मेजोरिटी एक्सपेंस यहाँ पर expense on operation, expense on operation के ऊपर देखने को मिल जाता है और बाकी तो इनकी एम्प्लॉयज़ की फ़ीस और फाइनेंस कॉस्ट और वो सारी depreciation cost and other expense को यहाँ पर से मिलाकर कंपनी का यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो five thousand two hundred thirty six crore rupees का कंपनी का एक्सपेंस देखने को मिल रहा है। तो five thousand two hundred thirty six crore rupees का कंपनी का एक्सपेंस रहा है और इनकम की बात करें तो यहाँ पर five thousand six hundred fifty crore rupees का कंपनी का जो ओवरऑल रिजल्ट देखोगे तो पॉजिटिव में देखने को मिल रहा है और कंपनी का जो एक्सपेंस है वो वॉलेटाइल है, कभी ज़्यादा कम का ज़्यादा कम होता रहता है, ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। इनका जो मेजोरिटी एक्सपेंस है ना वो यहाँ पर से ऑपरेशन का ही यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जितना ज़्यादा ऑपरेशन करेंगे मतलब एक्सपेंस करेंगे ऑपरेशंस के ऊपर तो उनको यहाँ पर से जो फ़ायदा है वो ओवरऑल लॉन्ग टर्म में इनको ही होने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर से ईयर ऑन ईयर बेस पर कैसा एक्सपेंस रहा है। तो ईयर ऑन ईयर बेस पर भी कंपनी का जो एक्सपेंस है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये चीज़ याद रखना, कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस पर क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पर एक्सपेंस बढ़ा है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो जैसा था वैसा ही रहेगा, कुछ ज़्यादा यहाँ पर से फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट और लॉस फॉर पीरियोडिक ईयर, मतलब कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट कैसा रहा है इस साल का, इसके अंदर एक्सपेंशनल आइटम और वो सारी चीज़ों को यहाँ पर टैक्स और वो सारी चीज़ों को बात कर कर इस कंपनी के अंदर three hundred forty three point eight eight crore rupees का कंपनी ने नेट प्रॉफिट किया है। और जो पिछले क्वार्टर के अंदर नेट प्रॉफिट की बात करें only two hundred eighty crore rupees का नेट प्रॉफिट था और उससे पिछले क्वार्टर के अंदर only one hundred ninety seven crore rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट था। तो मतलब यहाँ पर से जो नेट प्रॉफिट है वो क्वार्टर एंड क्वार्टर आप लोगों को कांस्टेंट लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये एक चीज़ अच्छी लगी, ईयर ऑन ईयर बेस पर भी नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी अच्छी तरीके से नेट प्रॉफिट जनरेट कर पा रही है, तो ये एक चीज़ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रही है। कंपनी की टोटल कंप्रेहेंसिव इनकम के बारे में बात कर लेते हैं तो कंपनी की total comprehensive income quarter and quarter बढ़ती नजर, नज़र आ रही है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी आप लोगों को नज़र नज, बढ़ती नज़र आ रही है, ठीक है। तो ये क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर रिजल्ट की बात करें तो वो वो बढ़ता हुआ ही नज़र आ रहा है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी के एक्सपें ई पी एस के बारे, बारे में, अर्निंग पर शेयर की बात कर लेते हैं तो 1.65 रुपीज़ का अर्निंग पर शेयर आप लोगों को देखने को मिल जाता है इस क्वार्टर के अंदर, क्वार्टर फोर के अंदर, मार्च क्वार्टर के अंदर, जो पिछले क्वार्टर के अंदर 1.35 रुपीज़ का था। तो यहाँ पर क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेस पर दोनों के अंदर अर्निंग पर शेयर में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो कंपनी का ओवरऑल यहाँ पर से स्टैंड अलोन रिजल्ट तो अच्छा ही देखने को मिल रहा है। अभी कंसोलिडेटेड रिजल्ट देख लेते हैं, कंसोलिडेटेड रिजल्ट कैसा देखने को मिल रहा है। तो ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट है और ये स्टैंड अलोन रिजल्ट है। ये सारे के सारे आंकड़े आप लोग देखोगे, बारी बारी मैं टिक कर रहा हूँ, वो सारे के सारे आंकड़े ऑलमोस्ट सारे सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर से कंपनी का जो रिजल्ट है स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड दोनों के मामले में यहाँ पर से आ, बढ़ता हुआ नजर आ रहा है year on year year on year basis पर और क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर। कंपनी का जो रिजल्ट है वो मेरे को पसंद आया। आप लोगों को कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का यहाँ पर से सेगमेंट रेवेन्यू। सेगमेंट रेवेन्यू यहाँ पर आप लोग देखोगे ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पर पहले एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ की बात कर लेते हैं। कंपनी के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ कैसे है, तो नॉन करंट एसेट्स के ऊपर कंपनी की लोन यहाँ पर देखेंगे तो 15.44 करोड़ रुपीस की कंपनी की लोन नज़र आ रही है अभी की बात करें तो। और यहाँ पर से आ, यहाँ पर भी जो अमाउंट है एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ का वो दोनों के अंदर कंसोलिडेटेड एंड स्टैंड अलोन में सेम ही देखने को मिलेगा, ठीक है। तो डायरेक्टली स्टैंड अलोन का ही देख लेते हैं। तो यहाँ पर से नीचे की तरफ चलते हैं, कंपनी का नॉन करंट करंट एसेट्स के ऊपर की बात कर लेते हैं। तो नॉन करंट एसेट्स के ऊपर तो पंद्रह करोड़ रुपीस की लोन थी। अभी नॉन करंट एसेट्स के करंट एसेट्स के ऊपर टेन करोड़ रुपीस की लोन है। कंपनी के पास cash and cash equivalent one thousand four hundred sixteen crore rupees का है, जो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेस पर। और क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पर कंपनी का बैंक बैलेंस है, मतलब ईयर ऑन ईयर बेस पर कंपनी का जो बैलेंस बैंक बैलेंस है वो घटता हुआ नजर आ रहा है। अभी हम बात कर लेते हैं बोरोइंग के बारे में। कंपनी ने यहाँ पर लाइबिलिटीज़ के अंदर नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर बोरोइंग को बढ़ाया है। Five thousand six hundred seventy one crore rupees का बोरोइंग हो चुका है कंपनी का, जो पिछले क्वार्टर के पिछले साल 2020 के अंदर यहाँ पर four thousand two hundred fifty six crore rupees का था। अभी हम बात कर लेते हैं नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर बोरोइंग, तो वहाँ पर कोई भी प्रकार की बोरोइंग नहीं नज़र आ रही है, तो ये भी आप लोगों को चीज़ याद रखनी है। अदर फाइनेंशियल लाइबिलिटीज़, इसको भी यहाँ पर आप लोग बोरोइंग ही बोल सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो current liabilities and other current other liabilities, ठीक है, ये दोनों ही बोरोइंग ही है, तो इसके अंदर भी बोरोइंग को यहाँ पर से बढ़ाया गया है, ठीक है, ये भी चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का कोई अदर इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के लिए यहाँ पर से पेश करी वो, तो यहाँ पर कोई भी इन्फॉर्मेशन अभी नहीं है बाकी। अभी डायरेक्टली चार्ट पैटर्न के ऊपर चलता है, चार्ट पैटर्न कैसा नज़र आ रहा है। Rail Vikas Nigam RVNL का यहाँ पर से आज के दिन जो का परफॉर्मेंस देखेंगे तो 77% अप देखने को मिल रहा है। कंपनी यहाँ पर से वन ईयर की बात करें, वन मंथ की बात करें तो आप लोग वन फाइव डेज़ के अंदर कंपनी का टू परसेंट का रिटर्न देखने मिल रहा है। वन मंथ के अंदर इलेवन परसेंट का रिटर्न है। सिक्स मंथ की बात करें फोर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न है। और वन ईयर की बात कर लेता है तो वो सेवेंटी फोर परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है। कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो यहाँ पर से अभी अभी कंपनी लिस्ट हुई है दो हज़ार बीस के अंदर, तब से लेकर अभी तक कंपनी ने यहाँ पर सिक्सटी सिक्स परसेंट का रिटर्न रिटर्न दिया है। आने वाले समय में इस कंपनी का जो शेयर है और भी ज़्यादा ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी रखता है। इस कंपनी को यहाँ पर से लॉन्ग टर्म होराइजन के लिए आप लोग होल्ड करना आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर मेरे को अच्छा लगता है, शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल सकते। आने वाले दो तीन साल के लिए आप लोग इस कंपनी को होल्ड करते हो तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा सकती है ये कंपनी, ठीक है।
और जिन लोगों ने अभी तक नहीं दिखा I R F C and I R C T C का जो रिज़ल्ट है वो वो भी यहाँ पर से आ आ गया है। I R F C and I R C T C का रिज़ल्ट वो भी जाके देख लेना। आज के दिन कामत होटल का भी यहाँ पर रिज़ल्ट आ चुका है, तो वो भी आप लोग देख सकते हो। बहुत सारी कंपनियों के रिजल्ट आने वाले हैं आज के दिन। तो ये वीडियो अंत तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. ये सारे के सारे वीडियोस आप लोग देख लेना जो आप लोगों ने इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट किया है या इन्वेस्ट करना चाहते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.